फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मसूर दाल का Veg pulao. ये बहुत ही टेस्टी बनती है और वेजिटेरियन लोगों के लिए तो ये किसी बिरयानी से कम नहीं है। तो रेसिपी को लास्ट तक देखिएगा, पहली बार में ये पुलाव आपकी एकदम परफेक्ट बन के तैयार होगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस मज़ेदार पुलाव को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर गैस के ऊपर एक कुकर रखा है। इसमें हम डालेंगे आधा कप तेल और इसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो प्याज, जिसे मैंने लंबाई में इस तरह से कट कर लिया है और इसे हल्के हाथों से थोड़ा सा मैश कर लिया है ताकि ये खुला खुला हो जाए और जब इसे हम फ्राई करेंगे तो ये अच्छे से फ्राई होगा। अब इसे हम इस तेल में डाल देंगे और इसे इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए गोल्डन लाइट कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गया है, तो अब इसे हम निकाल लेंगे। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो तेज़पत्ता, दो दालचीनी के टुकड़े, चार लौंग, चार हरी इलायची और आधी छोटी चम्मच सहजीरा। अब सारे गरम मसाले को इस तेल में डाल देंगे और इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है वो तेल में अच्छे से आ जाए। और यहाँ पर मैंने लिया है दो आलू, जिसे मैंने इस तरह से क्यूब में कट कर लिया है और इसी में डाल के इसे थोड़े देर के लिए फ्राई कर लेंगे। तो आलू को भी मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है, आप देख सकते हैं इसमें हल्का सा लाइट कलर भी आ गया है। अब इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे थोड़े देर के लिए भून लेंगे ताकि जो इसका कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो इसे मैंने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच बिरयानी मसाला पाउडर, आप इसके जगह गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब ये सारे मसालों को इसमें हम डाल देंगे। अब ये सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे।
अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो टमाटर, जिसे मैंने इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। इस तरह से कट करने से ना टमाटर जल्दी पक जाते हैं। अब सारे टमाटर को मैं इसमें डाल दूंगी।
और टमाटर डालने के बाद इसी के साथ इसमें हम नमक डालेंगे। नमक डालने से ना टमाटर जल्दी से पक जाते हैं। तो नमक मैंने यहाँ पर डेढ़ छोटी चम्मच डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और मसाले को भूनने के लिए इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे फ्राई किया हुआ प्याज। तो थोड़ा सा प्याज बचा लेंगे, बाकी सारे प्याज इसमें हम डाल देंगे। तो इतना मैंने बचा लिया है, इसे हम बाद में यूज करेंगे। अब ये सारे मसालों को थोड़े देर के लिए अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर देखिए मसाले भी अच्छे से भून चुका है। और यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप साबुत मसूर। इसे मैंने आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिए थे। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये फूल गए हैं। अब इसे भी इस मसाले में डाल देंगे। और इसी के साथ यहाँ पर मैं ले रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटी हुई हरा धनिया, थोड़ा सा बारीक कटी पुदीना के पत्ते और तीन हरी मिर्च। इसमें मैंने थोड़ा सा चीरा लगा लिया है। अब इसे भी आधे से एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो दाल को भी मैंने अच्छे से भून लिया है, आप देख सकते हैं अभी से ही कितनी टेम्पटिंग लग रही है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर हम आधा कप दाल के लिए डेढ़ गिलास पानी डालेंगे और एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसका हम लिड लगा देंगे और तीन सीटी आने देंगे। तो यहाँ पर तीन सीटी आने के बाद मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था और इसका यहाँ पर देखिए प्रेशर भी निकल गया है। अब इसका हम लीड हटाएंगे।
तो एक बार चेक कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं दाल भी अच्छे से पक गई है। थोड़ी सी कसर रह गई है तो चावल के साथ पक जाएगी। अब क्योंकि कुकर छोटा है तो हम इसे एक बड़ा सा पतीला में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपका कुकर बड़ा है तो आप कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन ये कुकर छोटा है और हम चावल ज़्यादा ले रहे हैं तो इसे हम बड़ा सा पतीला में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने एक बड़ा सा पतीला ले लिया है। अब ये सारे मसाले को हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो इस गिलास से मैंने दो गिलास चावल लिया था, तो इसी गिलास से हम तीन गिलास पानी लेंगे। आप जिस कप या कटोरी से माप के चावल ले रहे हैं उसी से आपको माप के पानी डालना है। तो यहाँ पर मैंने तीन गिलास पानी ऐड कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक नींबू का रस और इसी के साथ इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच नमक, या फिर आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। ध्यान रहे कि हमने दाल में भी नमक डाला था तो सिर्फ चावल के लिए नमक डालना है। अब इसमें हम एक उबाल आने देंगे
और यहाँ पर देखिए पानी में अच्छे से बॉयल आ गया है।
अब इसमें हम चावल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चावल को आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिए थे और यहाँ पर मैंने छोटे दाने वाले चावल लिए हैं, जो पुलाव का चावल आता है। आप चाहे तो यहाँ पर बिरयानी के लंबे वाले चावल भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे। एक बार इसे हल्का सा चला लेंगे और इसे ढक के चार मिनट तक हाई फ्लेम पर पकने देंगे। और यहाँ पर देखिए इसे पकाते हुए हाई फ्लेम पर चार मिनट हो चुका है। एक बार इसे चला लेंगे। अब गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर ढक के तीन मिनट तक और पकाएंगे। और यहाँ पर देखिए इसे पकाते हुए तीन मिनट हो चुका है, चेक कर लेते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का पानी है। तो इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, इसके नीचे एक तवा रख देंगे इस तरह से। तो इसे मैंने तवे के ऊपर रख दिया है। अब इसके ऊपर आप चाहे तो घी भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें घी नहीं डाल रही हूँ। अब इसे हम ढक देंगे और गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे पाँच से सात मिनट तक दम दे देंगे। और यहाँ पर देखिए इसे दम पे रखे हुए सात मिनट हो चुका है। अब इसे हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल ही पानी नहीं है और चावल भी अच्छे से पक गया है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब इसके ऊपर प्याज का बिलिस्ता डाल देंगे जो हम पहले से फ्राई करके रखे थे और इसे दस मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो सके। उसके बाद इसे हम सर्व करेंगे। और ये लीजिए मसूर दाल की मसालेदार Veg pulao बनके तैयार है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना खिला खिला पुलाव बनके तैयार हुआ है और बहुत ही टेस्टी पुलाव बनके तैयार हुई है। और वेजिटेरियन लोगों के लिए तो ये किसी बिरयानी से कम नहीं है। इसे आप अपने मनपसंद किसी भी रायते या सलाद के साथ सर्व कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो इस सुपर डिलीशियस Masoor pulao की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से। तो आई होप कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर करें और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी एक बार ऑल पर प्रेस करें ताकि मेरे हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। और साथ में अपना फीडबैक देना ना भूलें।